नमस्कार दोस्तों, वेलकम बेक टू चाइल्ड केर विता इरवेथ दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूँगा कि बेबी चार से आठ बार यदी पौटी जाता है तो क्या उसके कारण हो सकते हैं और कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं तो दोस्तों, सबसे पहली बात कि एक न्यूबॉन बेबी जो भी पैदा हुआ है वो यदी एक दिन में चार से पांच बार पौटी जाता है तो वो नॉर्मल माना जाता है, वो कोई बिमारी नहीं होती है लेकिन यदी आपका बेबी थोड़ा बड़ा हो चुका है और आपने उसको उपर से फीडिंग देना भी शुरू कर चुके हैं उसके बात यदी बच्चे के साथ ऐसा हो रहा है तो सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि आप जो बच्चे को उपर से दूद दे रहे हो क्या वो दूद सही है? कई बार ऐसा होता है कि कोई दूद बच्चे को सूप नहीं करता है उसके कारण भी बच्चे को लूज मोशन होते हैं या बच्चा बार बार पौटी जाता है तो यदी आप अपने बच्चे को उपर का दूद दे रहे हैं तो एक बार चेक जरूर किजिए कि जो आप दूद दे रहे हैं क्या वो सही है आप किससे दूद ले रहे हैं यदि ऐसा लगता है कि उस दूद को देने से ऐसा हो रहा है तो आप दूद को वहाँ पर बदल कर देख सकते हैं प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं कि आप दूसरा लिजी आप उपर से feeding बच्चे को बिल्कुल नहीं करा रहे हैं अभी बच्चे के वल मा का दूद पी रहे हैं उसके बाद भी बच्चे को बार बार पौटी हो रही है तो वहाँ पर हमें ये देखना होगा कि जो मा feeding कराती है बच्चे को तो उसका सीधा असर बच्चे के उप होता है कि मा का खानपान कैसा मां जो भी खाएगी जो भी पीएगी बच्चे को पर असर होता हैं क्योंकि feeding के द्वारा बच्चे ऊक्षिप student करिए सात्रिक बोजन करिए, हरी सबजिया खाएं, दाल रोटी खाएं, पूरा मा का खान पान का ध्यान रखें, उससे भी कई बार ये बच्चे की जो शिकायत होती है, ये कम हो जाती है, बच्चे की प्रोब्लम कम हो जाती है, इसके अलवा दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि तो वहाँ पर आपने डॉक्टर से आपको संपर करना होगा कि ये लैक्टोस इंटोर्डरेंस की कंडिशन है तो वहाँ पर हमें बच्चे को लैक्टोस फ्री डाइक देनी हो गी, लैक्टोस फ्री मिल्क देना होगा अब आते हैं दोस्तों आगे यदि बच्चे की पॉट्टी हरी हरी से आ रही है यह पॉट्टी में जाग आ रहा है या बच्चा continuesly रो रहा है यह बच्चे को साथ में बुखार है तो फिर वहाँ पर हमें जो है थोड़ा सा सतर्क रहना पड़ेगा हो सकता है बच्चे को कोई infection हो उस infection के कारण बच्चे को बार-बार पॉर्टी कर रहा है बच्चा और ये सारे शिकायते हो रही है तो यदि हमें ये सारे लक्षन बच्चे के अंदर दिख रहे हैं तो वहां पर हमें डॉक्ठर को दिखाना चाहिए इसका मतलब यह है कि यह infection के कारण बच्चा ऐसा बार बार पोटी कर रहा है कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि जब बच्चा 6 महिने से आपका बढ़ा हो जाता है और जब आप उपर से feed देना शुरू करते हो या उपर से खिलाना शुरू करते हैं तो कई बार उसके कारण भी चुकि हमने एकदम से डाइट में चेंज किया है तो उसके कारण भी बच्चे को lose motions लग जाते हैं मा थोड़ा सा भावुक होती है जल्दी जल्दी में जादा जादा खिला देती है कि हमारे बच्चे का पेट भरा रहे खूब सारा बच्चे को मैं अपने बच्चे को खिला दूँ जिससे मेरे बच्चे का वजन बढ़ जाए तो ये चीज़े भी कभी कभी नुकसान दायक हो जाती है इसलिए बच्चे को जो है आप बार-बार खिलाए एकदम ऐसा ना करें कि आप बहुत जादा मात्रा में खिला दे क्योंकि उससे भी बच्चे को दस्ते लग सकते हैं कई बार बच्चों का digestive system वीक होने के कारण भी बच्चे बार-बार पौटी करते हैं क्योंकि बच्चे उस दूद को पचा नहीं पा रहे हैं तो उस condition में यदि ऐसा हो रहा है कि बच्चा बार-बार पौटी जा रहा है तो एक बार आप आयरवेदिक शुशुवम बाली रोग विशिशक को कुछ दिखाएं क्योंकि आयरवेदि में इसकी अनेक अच्छे-च्छी ओशदिया हैं जिससे हम इस चीश को ठीक कर सकते हैं अब दोस्तों मैं आता हूँ कि क्या इसके उपाय हैं कैसे हम घर में इसको ठीक कर सकते हैं यदि बच्चे कोई प्रॉब्लम हो रही है तो दोस्तों यदि आपका बच्चा 6 महेरे से बड़ा है और आपने उसको उपर से देना शुरू कर दिया है और बच्चा बार-बार पौटी जा रहा है तो आप उसके खाने में कुछ HC चीजे सामिल करें जिससे की बच्चे के दस्त बंद हो जाएं तो क्य क्या वह चीजे हैं सबसे पहली चीजें कर्ड या दहि दहि बहुत अच्छा प्रोवायोट्य्टिक ओता है जिसके अंदर लैक्टिक ऐसीड होता है दही हमारे आतों कि के छमता को बढ़ाता है आतों को मजबूत करता है पाचन छमता को बढ़ाता है इसलिए आप उस बच्चे को दही जरूर खिलाएं आप डारेक्ट आप दही नहीं खिला सकते तो आप खिचडी में दही मिलाकर आप बच्चे को दे सकते हैं उसके टेस्ट के नुसार आप कि बार-बार पौट्टी की शिकायत हो रही हो तो उस स्थिति में बच्चे को पपीता आम ये बिल्कुल भी ना खिलाए नहीं तो वो पौट्टी की जो प्रॉब्लम है वो बढ़ सकती है इसके अलावा दोस्तों ये आपका बच्चा बढ़ा है और थोड़ा सा कुछ चबान के भी काफी अच्छा फाइदे मंद होता है और बच्चों की ये जो प्रॉब्लम होती है ये ठीक हो जाती है जै आर्वेट